नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में, Infinix Note 11 vs. Tecno Spark 8C का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे. सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की. दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, Note 11 में 6.47 इंच जबकी Spark 8C में 6.48 इंच की लेंथ मिलती है. जोकी सेम जैसी ही है. Width की बात करें तो, Note 11 में 3.02 inch जबकि Spark 8C में 2.99 inch की Width मिलती है जोकी Note 11 से कम है बात करें थिकनेस की तो, Note 11 में 0.31 inch जबकि Spark 8C में 0.35 inch की थिकनेस मिलती है जोकी Note 11 से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो, Note 11 में 184.5 ग्राम्स जबकि Spark 8C में 193 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जोकी Note 11 से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, Note 11 में AMOLED जबकि Spark 8C में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है आसपेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही, दीस रेशियो नौ मिलता है डिस्प्ले साइस की बात करें तो, Note 11 में 6.7 इंचर्स जबकि Spark 8C में 6.6 इंचर्स मिलती है Display Resolution, Note 11 में 1080 x 2400 और Spark 8C में 720 x 1612 मिलता है Screen to Body Ratio, Note 11 में 86.06 प्रतिशत जबकी Spark 8C में 84.12 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, Note 11 में 393 प्रति इंच जबकी Spark 8C में 266 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं Display के अन्य Features यानि विशेशताएं की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा Features Camera की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Man Camera की तो, Note 11 में 3 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Depth Camera और आखिर में AI Lens देखने को मिलता है और Spark 8C की बात करें तो इसमें भी हमें 3 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Second Camera और आखिर में AI Lens देखने को मिलता है बात करें Video Camera की तो दोनों फोन में 7 Different Type के Features मिल जाते है अब बात करें Front Camera यानि की Selfie Camera की तो Note 11 में Single Camera देखने को मिलता है जिसमें की 5 Different Features मिलते है और Spark 8C में भी Single Camera देखने को मिलता है जिसमें 3 Different Features मिलते है अई अब बात करते हैं Hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की Information देखते हैं Hardware में सबसे पहेले CPU जो की Speed के हिसाब से देखा जाये तो फोन में सबसे Important Part है उसकी Details देखते है GPU की बात करें तो Note 11 में Mali G52 MC2 जबकि Spark 8C में Mali G57 MP1 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Note 11 में MediaTek Helio G88 और Spark 8C में Unisoft T606 मिलता है बात करें RAM की तो Note 11 में 2 Variant देखने को मिलता है जिसमें 4 GB 6 GB की RAM मिलती है जबकि Spark 8C में 1 ही Variant देखने को मिलता है जिसमें 3 GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो Note 11 में 2 Variant देखने को मिलता है जिसमें 64 GB 128 GB की Storage मिलती है जबकि Spark 8C में एक ही Variant देखने को मिलता है जिसमें 64 GB Storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो Note 11 में अप्टू 512 GB जबकि Spark 8C में अप्टू 256 GB है Operating System दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है बातरी की बात करें तो दोनों फोन में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते हैं Colors की बात करें तो Note 11 में दो Colors जबकि Spark 8C में 4 Colors आप्शन मिलते है सब Information देखने के बाद बात करें Price की तो Note 11 में 2 Variant देखने को मिलते है जिसमें की 4 GB RAM 64 GB Storage के साथ 11,999 रूपीज 6 GB RAM 128 GB Storage के साथ 14,499 रूपीज में मिलता है और बात करें Spark 8C की तो उसमें एक ही Variant मिलता है जो की 3 GB RAM 64 GB Storage के साथ 7,499 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Gons यानि की फायदे और नुकसान की तो Infinix Note 11 में 8 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Tecno Spark 8C की तो उसमें 8 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है रिजल्ट की तो दिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main Camera में Note 11 आगे है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 10 Pro है दूसरा Realme 7 है तीसरा Vivo Y20 है और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Oppo A53 2020 है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना